Hi friends, welcome to the UPSC PCS forum. मैंने पिछले क्लास में NCERT का हिस्ट्री स्टार्ट किया था, पर वो अब मैं कभी-कभी ही डाल पाऊँगी क्योंकि आपको पता है कि अभी नेक्स्ट एग्ज़ाम भी है पीटी का, बीपीएससी पीटी का, फिर यूपीएससी का भी होने वाला है। तो अब मैं अभी ज्योग्राफी को ही कंप्लीट करती हूँ, फिर धीरे-धीरे हिस्ट्री को भी डालूँगी। और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसा लग रहा है आपको वीडियो। ओके, आज हम स्टार्ट करेंगे MECHANISM OF PRECIPITATION. प्रेसिपिटेशन का क्या मैकेनिज्म होता है? क्या सारे क्लाउड्स जो फॉर्म होते हैं वो सारे प्रेसिपिटेशन क्रिएट करते हैं या कुछ ही क्लाउड्स प्रेसिपिटेशन क्रिएट करते हैं? ठीक है, और इसका प्रोसेस क्या होता है, ठीक है। और हम ये भी देखेंगे क्या आर्टिफिशियल क्लाउड्स भी प्रेजेंट होते हैं, उनको भी जनरेट किया जा सकता है, ये सिर्फ नेचुरली अवेलेबल होते हैं। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं कि जो क्लाउड्स होती है वो क्या करती है, वो कंटेन करती है टाइनी ड्रॉपलेट्स को। ठीक है, क्लाउड्स तो फॉर्म होते हैं कैसे? जब वो, जब वाटर वेपर प्रेजेंट जो हमारे एटमॉस्फेयर में होता है और वो कन्वर्ट होता है किसमें, वाटर ड्रॉपलेट्स में कंडेंसेशन के थ्रू। और कंडेंसेशन किसके थ्रू होता है, कब होता है? जब वो ड्यू पॉइंट तक पहुँच जाए। ठीक है, तो क्लाउड्स क्या करती है, क्लाउड्स कंटेन करती है टाइनी ड्रॉपलेट्स को, hanging in the air so much tiny can not be attracted. और ये जो क्लाउड्स होते हैं, सारे क्लाउड्स जो होते हैं वो सब तो बहुत ज़्यादा टाइनी ड्रॉपलेट्स को नहीं कंटेन करते हैं, कुछ कुछ बहुत कम टाइनी ड्रॉपलेट्स को कंटेन करते हैं। और ये टाइनी होने की वजह से क्या होता है कि ग्रेविटी से क्या होती है, अट्रैक्ट नहीं हो पाते हैं। ठीक है, तो इसके लिए क्या होता है, इसके लिए क्या होता है कि ये जो टाइनी ड्रॉपलेट्स होते हैं शुड बी हैवी। ठीक है, should be heavy enough so that it can be attracted by the gravitational force, मतलब ग्रेविटी ऑफ द अर्थ। ठीक है, तो जैसे ही ये ड्रॉपलेट्स जब बड़े होंगे तो क्या हो जाएँगे, वो ग्रेविटी से अट्रैक्ट होंगे एंड रिजल्टेंट इनटू प्रेसिपिटेशन। ठीक है, अब प्रेसिपिटेशन में क्रिएट हो जाएँगे। तो हम देखते हैं कि cloud instability occurs in thick cloud and cloud cold cloud में। ठीक, तो cloud instability leads to occurrence of, अगर क्लाउड इनस्टेबल नहीं होगा तो वो क्या नहीं करेगा, वो प्रेसिपिटेशन को जनरेट नहीं करेगा। और वो क्लाउड कैसा होना चाहिए, प्रेसिपिटेशन को क्रिएट करने के लिए क्लाउड क्या होना चाहिए, जो वाटर टाइनी ड्रॉपलेट्स होते हैं वो काफ़ी हैवी होना चाहिए। तो ये कहाँ पे प्रेजेंट होगा, ये हमें मिलेगा थिक क्लाउड में। ठीक है, और वो कोल्ड होना चाहिए। कोल्ड अगर होगा तो क्या होगा, वहाँ पे कोल्ड होगा तो कंडेंसेशन होगा, ठीक है। बहुत सारे जो कोलाइड, अ, पार्टिकल्स होंगे वो क्या होगा, कोलेसेंस करेंगे, ज्वाइन करेंगे। ओके, तो हम देखते हैं अब कि, उम, प्रेसिपिटेशन का क्या मैकेनिज्म अवेलेबल है, ठीक है, वो कौन-कौन से प्रोसेस से प्रेसिपिटेशन, क्लाउड का फॉर्मेशन होता है और प्रेसिपिटेशन अकर होता है। As precipitation require coalescence, coalescence का मतलब ज्वाइंट, ठीक है, join of great number of tiny cloud droplets, ठीक है। जैसे मैंने अभी अभी डिस्कस भी किया है कि क्या होना चाहिए, ड्रॉपलेट्स जो होना चाहिए वो बड़ा होना चाहिए, और ये कैसे फॉर्म होता है, कोलेसेंस के थ्रू। मतलब वो जब छोटे-छोटे पार्टिकल्स ज्वाइन होते हैं तो किसका फॉर्मेशन होता है, बड़े क्लाउड्स का फॉर्मेशन होता है। वो क्या करता है, जनरेट करता है क्लाउड्स को। तो इसका हम फर्स्ट प्रोसेस देखते हैं, बर्जिरॉन प्रोसेस। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, ये आपको पीटी में भी पूछ सकता है और मेंस का तो ये अच्छा टॉपिक है ही, ठीक है। तो बर्जिरॉन प्रोसेस में क्या होता है, water droplets which are present in the cloud are evaporates and converted into water vapour. इस प्रोसेस में क्या होता है ना कि जो वाटर ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट होते हैं क्लाउड में, वो क्या करते हैं, जब इवेपोरेट होते हैं और कन्वर्टेड इनटू वाटर वेपर, और जब वाटर वेपर में कन्वर्ट करते हैं and this water vapour stick to the ice crystal present in the cloud. मतलब क्या हुआ कि जो भी आइस क्रिस्टल प्रेजेंट है और जब क्लाउड से ये जो वाटर रिलीज होते हैं और इससे क्या होता है, इसमें स्टिक कर जाता है, ठीक है। तो क्या होता है, ये जब आइस क्रिस्टल हैवी होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, और जब वो हैवी एनफ हो जाता है तो क्या होता है, ग्रेविटी से अट्रैक्ट होता है। तो जैसे कि हम देख रहे हैं कि वाटर ड्रॉपलेट्स सबसे पहले क्या करती है, वाटर ड्रॉपलेट्स इवेपोरेट होती हैं, कहाँ से, प्रेजेंट इन क्लाउड्स, ठीक है। वाटर ड्रॉपलेट्स कहाँ पे प्रेजेंट होती है, क्लाउड्स में। वो किसमें कन्वर्ट होती है, वाटर वेपर में। और जब ये वाटर वेपर में कन्वर्ट होती है तो किससे स्टिक करती है, आइस क्रिस्टल से। आइस क्रिस्टल जो अवेलेबल होता है कहाँ पर, एटमॉस्फेयर में। Ice crystal and water drop, then क्या होता है, water droplets become heavier enough to attracted by gravity. I hope आप लोगों को ये प्रोसेस समझ आ रहा होगा। अब हम इसका कुछ कंडीशन देख लेते हैं कि इस प्रोसेस, ये जो बर्जिरोन प्रोसेस होता है तो इसके क्या कंडीशंस हैं, ठीक है। इसके लिए कोई प्री कंडीशन होना चाहिए कि ये हमेशा प्रोसेस कंटिन्यू रहता है। तो हम देखते हैं कि क्या होता है। Temperature of cloud should be below freezing. इस प्रोसेस में क्या होता है ना कि क्लाउड्स का जो टेम्परेचर होता है वो फ्रीजिंग पॉइंट से बिलो होना चाहिए, ठीक है। Presence of ice crystal in the form of super cold nuclei.
अब यहाँ पे प्रेजेंस होना है आइस क्रिस्टल, जैसे कि मैंने अभी बताया कि वाटर ड्रॉपलेट्स जो वाटर वेपर में कन्वर्ट होते हैं तो वो किससे स्टिक करते हैं? आइस क्रिस्टल से। अगर आइस क्रिस्टल प्रेजेंट ही नहीं होगा तो कहाँ से वो स्टिक करेंगे, फिर वो हैवी एनफ कैसे होगा, फिर वो कैसे रिलीज होगा प्रेसिपिटेशन वहाँ से, ठीक है। Presence of super cooled water droplets, ठीक है, सुपर कूल्ड वाटर ड्रॉपलेट्स भी होने चाहिए। When surface temperature is below freezing level, ice particles falling as snow. अगर वहाँ का जो सरफेस टेम्परेचर है वो फ्रीजिंग लेवल से, जहाँ पे स्नो, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि कश्मीर में जनरली स्नोफॉल होता है, क्यों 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 क्योंकि वहाँ की जो टेम्परेचर होती है वो बिलो फ्रीजिंग पॉइंट होती है। विंटर में जो कश्मीर में, हिमाचल में जो भी, अ, अ, हिली रीजन है वहाँ पर क्या होते हैं, जो वाटर ड्रॉप, जो प्रेसिपिटेशन होता है वो किस फॉर्म में होता है, वो स्नो फॉर्म में होता है, ठीक है। When surface temperature is, is more than ice particles, crystal falling as rain droplets. लेकिन अगर टेम्परेचर ज़्यादा हो more than the ice crystal, तब क्या होता है, किसके फॉर्म में टेम्प-, अ, प्रेसिपिटेशन होता है, प्रेसिपिटेशन रिलीज होता है रेन ड्रॉपलेट्स में, ठीक है। अब देखते हैं Bergeron method causes lots of precipitation but condition required for it may not always present, ठीक है। जो बर्जरॉन मेथड होता है ना, इसमें प्रेसिपि-, प्रेसिपिटेशन तो बहुत होता है, ठीक है, लेकिन ये जो इसके लिए कंडीशन अवेलेबल है कि यहाँ पे टेम्परेचर हमेशा फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे होना चाहिए, उसके बाद आइस क्रिस्टल का प्रेजेंस होना चाहिए, पर ये हर जगह तो पॉसिबल नहीं है ना, ठीक है। अगर ये हर जगह पॉसिबल नहीं है तो प्रेसिपिटेशन तो यूनिवर्सल फिनोमेना है, ये तो हर जगह होता है, तो फिर क्या, अ, बर्जेरॉन प्रोसेस के अलावा भी कोई मेथड है? इससे यही हमें रिली-, पता चलता है कि बर्जेरॉन प्रोसेस के अलावा भी और कोई मेथड काम करती है, ठीक है। तो while the precipitation is a universal phenomena, so there must be some other process, ठीक है। तो वो अदर प्रोसेस क्या है? वो अदर प्रोसेस है कॉलिजन कॉलिसेंस प्रोसेस, ठीक है। अब इस प्रोसेस में क्या होता है, इस प्रोसेस में जो water droplet present in the sky collide each other, जो वाटर ड्रॉपलेट प्रेजेंट होते हैं स्काई में वो क्या करते हैं, एक दूसरे से कोलाइड करते हैं, ठीक है। जब वो कोलाइड करते हैं each other because of lots of turbulence in the cloud, क्यों? क्योंकि जब टर्बुलेंस क्रिएट होता है क्लाउड में तो क्या होता है, कॉलिजन होता है, ठीक है, in the cloud and they combine together and form bigger. तो क्या होता है, अगर कोई भी टर्बुलेंस किसी भी चीज़ का, अगर ह्यूमन जनरेटेड टर्बुलेंस हो या नेचुरल फिनोमिना के थ्रू टर्बुलेंस क्रिएट होता है, तो क्या होता है कि इसमें, अ, जो भी क्लाउड्स पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं वो एक दूसरे से कोलाइड करना स्टार्ट करते हैं, और जैसे ही वो कोलाइड करते हैं तो वो क्या करते हैं, ज्वाइन करते जाते हैं एक दूसरे से, और ज्वाइन करते एक हैवी एनफ क्या बोल-, बनाते हैं, क्लाउड बनाते हैं जो ग्रेविटी से अट्रैक्ट हो जाते हैं and become heavier enough and that attracted by gravity. During falling of water droplets, the surface tension which holds the drop together surpassed by frictional drag of air and converted into smaller particles of droplets. तो क्या होता है ना कि इसका मतलब क्या हुआ ना कि जैसे वो फॉल करते हैं तो वो तो एक हैवी पार्टिकल है, ठीक है, हैवी क्लाउड्स है, जैसे वो नीचे जाते हैं, लेकिन एयर का जो फ्रिक्शन होता है, एयर भी तो अपना फ्रिक्शन जनरेट करती है ना, तो एयर फ्रिक्शन क्या करती है, एयर फ्रिक्शन इसके जो सरफेस टेंशन, आपको पता होगा कि सरफेस टेंशन किसी भी चीज, जो भी अगर क्लाउड्स का पार्टिकल है तो वो एक दूसरे से जो ज्वाइंट होते हैं तो उनके बीच में एक फोर्स काम करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, सरफेस टेंशन। तो सरफेस टेंशन क्या करती है, क्लाउड्स के पार्टिकल को होल्ड करके रखते हैं, जिसकी वजह से वो हैवियर एनफ हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे ही वो नीचे आते हैं, ठीक है, और ग्रेविटी से वो अट्रैक्ट होते हैं, तो क्या होता है ना कि अ, ये एयर का भी अपना एक फ्रिक्शनल फोर्स होता है, ठीक है। तो ये जो फ्रिक्शनल फोर्स होता है वो ज़्यादा हो जाते हैं किससे, सरफेस टेंशन से। और जैसे ही सरफेस टेंशन से ये ज़्यादा होता है तो क्या होता है, उसके बाद वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स में बदल जाता है, और जिसकी वजह से क्या होता है, क्लाउड्स जो रेनफॉल जो होता है वो छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स में नीचे आता है, ठीक है। अब इसके लिए क्या होना चाहिए, इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है presence of unequal size of droplets, क्योंकि अगर इक्वल साइज का ही सारे होंगे तो यहाँ पर तो कोई फिर अट्रैक्शन नहीं होगा, है ना। लेकिन अनइक्वल साइज के होंगे, अगर कोई बड़ा कोई छोटा होगा तभी तो ये छोटे-छोटे पार्टिकल इस पे जाके क्या होंगे, ज्वाइन करेंगे, कोaliसेंस करेंगे। कुमुलोनिम्बस क्लाउड्स में हमें जनरली देखने को मिलता है। कुमुलोनिम्बस क्लाउड्स क्या करती है, जनरली क्या करते हैं, टर्बुलेंस क्रिएट करते हैं। हमने पिछले क्लास में पढ़ा था, जब मैं क्लाउड्स पढ़ा रही थी तो मैंने बताया था कि ये वर्टिकल क्लाउड्स होता है, ठीक है। और वर्टिकल क्लाउड्स होने की वजह से क्या होता है, पॉजिटिव और negative charge, positive charge upper layer में और नेगेटिव चार्ज लोअर लेयर में जनरेट हो जाता है, और जिसकी वजह से उस दोनों के इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन फ्लो करने की कोशिश करता है और इलेक्ट्रॉन फ्लो करने की कोशिश करता है, लेकिन वहाँ पे एयर क्या करता है, बैरियर क्रिएट करता है। एयर बैरियर अगर क्रिएट करता है तो क्या होता है, टेम्परेचर इंक्रीज करता है, एयर का जो टेम्परेचर होता है वो इंक्रीज करता है, और जिसकी वजह से वो एक्सपेंड होना स्टार्ट करता है, और इस वजह से क्या होता है, इस वजह से होता है थंडर। लाइटनिंग और थंडर जो होता है इसी वजह से होता है। तो ये टर्बुलेंस जो क्रिएट होता है, टर्बुलेंस क्या करता है, जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं और जो बिगर साइज है दूसरे से स्टिक करते हैं, ठीक है। तो कुमिल, तो फिर ये कॉलिजन कॉलिजन्स जो, अ, प्रोसेस होता है ना, ये इसके लोअर लेवल में होता है। अब बर्जेरॉन प्रोसेस अपर लेवल में होता है। बर्जेरॉन प्रोसेस अपर लेवल में क्या होता है, जैसे मैंने पहले भी बताया आप लोगों को, बर्जेरॉन प्रोसेस में किस चीज़ की ज़रूरत होती है, फ्रीजिंग पॉइंट, उसका जो टेम्परेचर होना चाहिए बिलो द फ्रीजिंग पॉइंट होना चाहिए, आइस क्रिस्टल का प्रेजेंस होना चाहिए। ये तो लोअर लेयर में प्रेजेंस नहीं होगा ना, क्योंकि यहाँ पर तो टेम्परेचर उतना कम नहीं होता है, लेकिन जैसे ही हम ऊपर जाते हैं तो टेम्परेचर कम होता जाता है, और टेम्परेचर कम होगा तो मतलब वो एक अच्छा, अ, जगह प्रदान कर पाएगा किसके लिए, क्लाउड्स के फॉर्मेशन के लिए, ठीक है, बर्जेरॉन प्रोसेस के थ्रू। ओके, तो इन दिस प्रोसेस क्या होता है, लार्जर ड्रॉप्स फॉल थ्रू और cloud are lifted by an updraft, they collide with each other and the smaller drops and join together, ठीक है। आगे मैं जब आप लोगों को टोर्नेडो पढ़ाऊँगी ना, तो मैं आपको बताऊँगी टोर्नेडो चाहे साइक्लोन में आप लोगों को वैसे पता भी होगा कि क्या होता है अपड्राफ्ट ऑफ एयर। जैसे ही यहाँ पे वार्म रीजन होता है ना, तो यहाँ पे अपड्राफ्ट ऑफ द एयर होता है, ठीक है। तो अपड्राफ्ट होता है तो यहाँ से जो पार्टिकल्स होते हैं वो ऊपर जाते हैं, ठीक है। तो इसमें larger drop fall through a cloud और lifted by an updraft they collide each, और जिसकी वजह से जो छोटे छोटे पार्टिकल वो क्या होते हैं, कोलॉइड एक दूसरे से होने लगते हैं, ठीक है। तो कुमुलोनिम्बस क्लाउड्स में मैंने कल भी आप लोगों को ये डिस्कस किया था कि वहाँ पे क्या होता है, किस प्रोसेस का निर्माण होता है, अपड्राफ्ट होता है। कुमुलोनिम्बस क्लाउड्स जो वर्टिकल क्लाउड्स होता है उसके फॉर्मेशन में सबसे बड़ा रोल किसका होता है, अपड्राफ्ट ऑफ द एयर, ठीक है। This process can be help in artificial rainfall. Coalescence, coalescence process जो होता है ना, वो आर्टिफिशियल रेनफॉल में भी हेल्प करते हैं। अब आर्टिफिशियल रेनफॉल क्या होते हैं, आर्टिफिशियल रेनफॉल का मतलब होता है जब हम आर्टिफिशियली इंड्यूस करते हैं रेनफॉल को, मतलब हम आर्टिफिशियली क्लाउड्स के फॉर्मेशन करवाते हैं कहाँ पे, एटमॉस्फेयर में, ठीक है। तो कंसीडर, और कभी-कभी ये ना गुड प्रोसेस होता है किसके लिए, पॉल्यूशन को कम करने के लिए। जैसे कि दिल्ली में पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है तो कई बार क्या किया जाता है, क्लाउड सीडिंग किया जाता है, आर्टिफिशियली क्लाउड प्रोड्यूस किया जाता है, जिससे कि जो एटमॉस्फेयर में जो पार्टिकुलेट मैटर है उनको क्या किया जाए, वो नीचे आ जाए, ठीक है, और हमारा जो एयर है वो क्या हो, क्लियर हो जाए।
ओके, तो क्लाउड सीडिंग मेथड और आर्टिफिशियली प्रेसिपिटेशन के भी तीन प्रोसेस होते हैं, स्टैटिक, डायनामिक और हाइग्रोस्कोपिक मेथड। फिर स्टैटिक प्रोसेस में क्या होता है कि ये मेनली बेस्ड होता है किस पे, बर्जिरॉन प्रोसेस पे, ठीक है। इजीएस्ट बर्ज इज यूज्ड, इजीएस्ट वे, ये इजीएस्ट वे होता है प्रेसिपिटेशन का। कैसे? Through addition of super cooled nuclei such as silver iodide crystal. इस प्रोसेस में क्या, क्या किया जाता है ना कि जो सुपर कूल्ड न्यूक्लियाई होता है, जैसे मैंने अभी भी बताया कि उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या होता है कि जो टेम्परेचर होना चाहिए वो बिलो होना चाहिए, ठीक है, और सुपर कूल्ड क्रिस्टल होना चाहिए, ठीक है। तो जैसे ही सुपर कूल्ड क्रिस्टल होगा तो क्या होगा, वाटर वेपर जो होता है वो कन्वर्ट होता है वाटर ड्रॉपलेट्स और वो स्टिक कर जाता है सुपर कूल्ड न्यूक्लियाई से। तो यहाँ पर सुपर कूल्ड न्यूक्लियाई का काम कौन करता है, यहाँ पे काम करते हैं सिल्वर आयोडाइड क्रिस्टल्स, ओके। और burning of silver iodide crystal with acetylene and vapour rises up and form cloud. और कई बार ये जो सिल्वर आयोडाइड को जब हम बर्न करते हैं एसिटिलीन के साथ तो वेपर बनता है और वो क्या करता है, क्लाउड्स का फॉर्मेशन करता है। पर इसके भी शॉर्ट कमिंग्स हैं। इसके क्या शॉर्ट कमिंग्स हैं? इसके शॉर्ट के adding of chemicals in the cloud, ठीक है, हम केमिकल्स को ऐड कर रहे हैं कहाँ पे, क्लाउड्स में, ठीक है। और acetylene is harmful for clouds और एटमॉस्फेयर, ओके। अब हम देखते हैं डायनामिक मेथड। डायनामिक मेथड क्या होता है? इट इज कंपैरेटिवली डिफिकल्ट, ये कंपैरेटिवली डिफिकल्ट होता है। In this process directly dropping of crystal from the plane and creates clouds. इस प्रोसेस में क्या किया जाता है ना कि कुछ क्रिस्टल जो आइस क्रिस्टल्स होते हैं उनको प्लेन से ड्रॉप किया जाता है, ठीक है, और क्लाउड्स को, क्लाउड्स को क्रिएट किया, creating of turbulence through plane in the cloud, so collisions coalescence method is so large water crystal can be form. तो यहाँ पे क्या किया जाता है, कुछ वाटर क्रिस्टल को क्या किया जाता है, ड्रॉप किया जाता है, उसके बाद टर्बुलेंस किया जाता है, ठीक है, ठीक है। टर्बुलेंस क्या करता है, टर्बुलेंस क्या करता है ना कि जो पार्टिकल्स, जो छोटे-छोटे पार्टिकल ये इस लार्ज पार्टिकल से ज्वाइंट होने लगते हैं। ये जो मेथड होता है ना डायनामिक मेथड, ये बेस्ड होता है कॉलिजन्स, कॉलिजन कॉलिसेंस प्रोसेस पे, ठीक है। I hope आप लोगों को क्लियर होगा। अब देखते हैं, और dropping large water droplet in the cloud so that they can start clause collision coalescence, या तो लार्ज वाटर ड्रॉपलेट्स वहां पे ये किया जाए, ड्रॉप किया जाए, ठीक है, और आइस क्रिस्टल को और टर्बुलेंस करवाया जाए, ठीक है। इसके भी शॉर्ट कमिंग्स हैं। It requires more understanding of clouds, लेकिन ये मोर अंडरस्टैंडिंग इसके लिए ज़रूरी है क्लाउड्स के बारे में मोर अंडरस्टैंडिंग, हमारे एटमॉस्फेयर के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी होना, ठीक है, नेचुरल फिनोमिना के। Many times it can work और कैन, क्योंकि कई बार देखा जाता है कि ये कई बार ये प्रोसेस काम तो कर जाते हैं लेकिन कई बार नहीं करती है, ठीक है, और इकोनॉमिकली भी ये फिजिबल नहीं है उतना ज़्यादा। अब देखते हैं लास्ट टाइम हाइग्रोस्कोपिक मेथड, ठीक है। हाइग्रोस्कोपिक मेथड क्या होता है? Use of salt crystal and dropping in cloud by planes so that it act as a nuclei for water droplets and can promote collisions, coalescence process. तो ये भी क्या होता है ना कि ये भी, ये भी कॉलिजन, कॉलिसेंस प्रोसेस पे ही बेस्ड होता है, लेकिन इसमें हम हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई को प्रेजेंट करते हैं। मैंने स्टार्टिंग में भी बताया था जब हमने क्लाउड्स को स्टार्ट किया था कि हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई का प्रेजेंस होना बहुत ज़रूरी होता है। किसके लिए? क्लाउड्स के फॉर्मेशन के। हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई क्या होती है? वो जो न्यूक्लियाई जो होती है ना उसके ऊपर जो वाटर ड्रॉपलेट, ड्रॉपलेट्स क्या करते हैं, स्टिक करते हैं, ठीक है, और धीरे धीरे वो हैवियर बनते जाते हैं। तो यहाँ पर वो, वो रीजन कौन प्रोवाइड करता है? सॉल्ट, ठीक है, use of salt crystal and dropping in cloud so that it act as a nuclei for water droplet and can promote collision, coalescence process. As in this process, salt crystal introduced in the cloud absorb water and becomes bigger, creates unequal size of water droplets. ठीक है, तो जैसे ही अगर ये, तो यहाँ पे कुछ पार्टिकल्स आके इससे स्टिक करेंगे, इस बड़े हो जाएँगे, फिर कुछ पार्टिकल्स ऐसे छोटे-छोटे रहेंगे, तो ये अनइक्वल साइज को जनरेट करता है। और ये जो अनइक्वल साइज बनता है तो यही तो चाहिए होता है ना, यही तो कॉलिजन, कॉलिसेंस प्रोसेस का प्री कंडीशन होता है कि प्रेजेंस ऑफ अनइक्वल साइज, जिससे ये फिर इसे अट्रैक्ट करे और क्या हो, बिगर एनफ बन जाए और फिर वो ग्रेविटी से अट्रैक्ट हो जाए। आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को ये समझ आया होगा, और कोई भी इशू हो तो आप ज़रूर बताएँ, ठीक है फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट क्लास में हम forms of precipitation and condensation देखेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye, good night.